हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो देखिए, आज मैं एक बहुत अच्छी रेसिपी लेके आई हूँ, जो है ये पोहा का कटलेट। तो चलिए हम इसका, इसको बनाते हैं और शेयर करते हैं आप लोगों को। तो देखिए, इसके लिए मैंने ये एक कटोरी पोहा ले लिया है। इसको हम लोग चूड़ा भी बोलते हैं। और इस, ये पोहे को हम डाल के अच्छे से इसको धो लेंगे तीन चार पानी से। सारा इसका जो गंदगी रहता है सब निकल जाए। और ये बहुत अच्छा लगता है फ्रेंड, आप लोग भी ज़रूर बना के देखिएगा और पूरा वीडियो देखिएगा तभी समझ आएगा। तो देखिए हम इसको पोहे को अच्छे से धो लेते हैं। तो पोहा धो लिया है देखिए। अब इसको हम पानी डाल के <clears throat> पाँच मिनट के लिए भिगो के छोड़ देते हैं ताकि ये पोहा सारे फूल जाए। तो पाँच मिनट बाद देखते हैं फिर। जब तक इधर हम ये सब सब्ज़ी सब काट लेते हैं, बनाने का तैयारी कर लेते हैं। तो हमने एक गाजर लिया है, गाजर को बिल्कुल बारीक बारीक काटना है। गाजर है, शिमला मिर्च है, प्याज है, बीन्स है, सभी को बारीक बारीक काट लेंगे। तो देखिए ये गाजर काट लिया बारीक सा। सभी को बारीक काटेंगे तभी अच्छा लगेगा और ये बहुत अच्छा लगता है कटलेट। पो, सिर्फ पोहा को मतलब पोहा ही नहीं खाया जाता बना के, बहुत बहुत कुछ रेसिपी बनता है उसका। तो देखिए उसमें से एक रेसिपी ये है। देखिए शिमला मिर्च भी हम बारीक बारीक काट लेते हैं। बहुत जितना बारीक काटेंगे उतना अच्छा लगेगा। और इधर देखिए पाँच मिनट हो गया, सारा पोहा फूल गया। इसको हम छन्नी से छान लेते हैं जो ताकि सारा पानी निकल जाए। तो देखिए छन्नी से छान लिए पोहा को। इधर हम सब सब्जी काट रहे हैं। तो गाजर कट गया, बीन्स कट गया, हरी मिर्च कट गया, प्याज भी, थोड़ा सा मटर और हरी मिर्च सभी काट के प्लेट में देखिए ये है प्याज, बीन्स, मटर, हरी मिर्च, गाजर और ये शिमला मिर्च सभी को डाल के पोहे में अच्छे से मिला लेंगे। <clears throat> तो आप देख सकते हैं सभी को डाल दिया पोहे के अंदर। अब इसको अच्छे से टाइट हाथ से सारे को मिला देंगे। आपको पता भी नहीं चलेगा कि इसके अंदर कितना सब्ज़ी है, क्या है। और ऐसे पोहा तो खाते नहीं है बच्चे। और आप इस तरह से बना देंगे तो बच्चों को पता भी नहीं चलेगा इसमें पोहा है कि क्या है। और हेल्दी हो गया इतना, सब्ज़ी डल गया। तो अगर बच्चे ऐसे ना खाए तो इसी तरह खाए। आप इवनिंग स्नैक्स बना सकते हैं शाम को नाश्ते के लिए। और ये थोड़ा सा उबला हुआ आलू है एक, उसको भी काट के डाल दिए छोटा छोटा और ये है चावल का आटा तो इसको भी तीन चार चम्मच डाल देते हैं। और ये थोड़ा सा अजवाइन है, स्वाद अनुसार नमक। और एक चम्मच ये धनिया पाउडर है, एक चम्मच जीरा पाउडर, थोड़ा सा मिक्स मसाले हैं। और ये कश्मीरी लाल मिर्च है, थोड़ा सा गरम मसाला, सभी को डाल के हम अच्छे से मिलाएँगे इसको। और पानी बिल्कुल भी नहीं डालना फ्रेंड, क्योंकि ये ऐसे ही अच्छे से मिक्स हो जाएगा सब। इसको हमें टाइट ही रखना है। तो आप लोग भी ज़रूर बना के खाइएगा एक बार, बहुत अच्छा रेसिपी है, बहुत टेस्टी लगता है और <clears throat> बहुत हेल्दी भी है, क्योंकि इसके अंदर सारे सब्ज़ी है। और इसको फ्राई करेंगे तो इसके अंदर बिल्कुल भी तेल नहीं जाएगा, जो लगे आपको कि ऑयली ऑयली होगा ज़्यादा। तो देखिए हमने सबको अच्छे से गूंद लिए हैं और इसको हम टिक्की हाथ में थोड़ा सा तेल लेके टिक्की जैसा बना लेते हैं। देखिए इस प्रकार से हाथ में तेल लगाने से ना एकदम चिकना हो जाएगा, फटेगा भी नहीं। तो देखिए इस तरह से टिक्की जैसा हम गोल गोल बना लेते हैं। हम इसी प्रकार से और बना के दिखा रहे हैं आपको। तो आप लोग भी ज़रूर बनाइएगा और मेरा बनाने का तरीका आप लोगों को अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट करिएगा। अगर नए जुड़े होंगे तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो देखिए फ्रेंड कितना अच्छा पता भी नहीं चल रहा है कि ना इसमें कि पोहा है कि क्या है। देखिए आप ज़रूर बनाइएगा आप लोग भी। तो देखिए टिक्की जैसा बना लिया और इधर थोड़ा सा ले लिए चावल का आटा है, इसको घोल लेते हैं। थोड़ा गाढ़ा ही घोलना है, बहुत पतला नहीं करना है।
अगर आप एक बार बच्चों को बना के खिला देंगे ना तो अब सप्ते में बच्चे बोलेंगे चार बार मम्मी बना दो, यही नाश्ता बना दो अच्छा लग रहा है। और आपको भी आराम मिलेगा कि चलो इसी बहाने बच्चे सब्ज़ी तो खा रहे हैं कुछ ना कुछ इसके अंदर। कुछ भी सामान, घर के सामान से ही बन जाता है, ज़्यादा कुछ लगता नहीं है। अब बनाने बहुत जल्दी बन जाता है, दस मिनट में आपको बन के तैयार हो जाएगा। तो देखिए, ये चावल का आटा घोल लिए। इसमें हम थोड़ा सा नमक डालें, क्योंकि नमक तो उसके अंदर है ही। और इसमें थोड़ा धनिया का पत्ता डाल लिए। और ये देखिए, कॉर्न ले लिए ये फ्राई वाला। तो इधर जो टिक्की बना के रखे थे, इधर हमने कढ़ाई चढ़ा दिया गर्म होने के लिए गैस पे। पैन है, फ्राई पैन। और ये चावल के आटे में डुबाते हुए ये कॉर्न को ऐसे लपेट के रोस्टेड वाला है फ्रेंड ये, ये मक्के का होता है। इसके लग, लगा के तलने से ना बहुत क्रिस्पी क्रिस्पी बनेगा और बहुत ज़्यादा तेल में नहीं फ्राई करना, थोड़ा ही तेल में। तो देखिए हम इसी प्रकार से ऐसे इसको भी ऐसे लपेटते हुए फ्राई कर लेंगे। तो देखिए आसानी से चिपक जा रहा है ये, और जो तेल में निकलेगा भी नहीं। तो देख सक रहे हैं कितना अच्छा टिक्की लग रहा है देखने में ये कटलेट। इसको अलटते पलटते हुए एकदम क्रंची तक पकाना है और मीडियम आँच करके, क्योंकि अगर तेज़ रहेगा तो अंदर से ये सीझेगा नहीं, कच्चा ही रह जाएगा। इसीलिए कम आँच करके अलटते पलटते हुए इसको अच्छे से पकाना है ताकि क्रिस्पी हो जाए खाने में। और आप इसको सॉस या धनिया की चटनी के साथ खाइए, बहुत अच्छा लगता है। तो देखिए अब हम इसको पलट रहे हैं। तो देखिए इसको पलट के कितना अच्छा कलर आ गया फ्रेंड। और आपको लग रहा होगा इसके अंदर तेल अंदर चला जाएगा, तो बिल्कुल भी तेल नहीं जाता इसके अंदर। बस ये कम तेल में ऐसे ही, ज़्यादा तेल ही नहीं डाला जो इसके अंदर भर के तेल चला जाए। और इतना टेस्टी लगता है खाने में कि पूछिए मत। देखिए कितना अच्छा कलर आ गया लटते पलटते हुए। तो इसी प्रकार से हम और और जो बचे उसको भी बनाएँगे। तो आप लोग भी ज़रूर बनाइए, एक बार ट्राई करिए बना के। बहुत अच्छा नाश्ता होता है इसका।
बिल्कुल नया रेसिपी है फ्रेंड, आप लोग एक बार ज़रूर बना के देखिए। तो देखिए हम उसी प्रकार से फिर दोबारा डाल दिए। इसको भी ऐसे अलटते पलटते हुए और सही फ्राई कर लेंगे। अगर आपके घर में मेहमान आए, आते कोई तो आप शाम को नाश्ते में बना के खिला देंगे ना तो आपको तारीफ़ करते हुए नहीं थकेंगे, पूछेंगे कि क्या, कैसे बनाए और पहचान नहीं पाएँगे बिल्कुल कि ये पोहा का है। तो देखिए फ्रेंड, मेरा ये <clears throat> बन गया नाश्ता और देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में। तो फ्रेंड, फिर हम इसी तरह रेसिपी लेके मिलते रहेंगे अगले वीडियो में। जब तक के लिए बाय।